Hello and welcome to History Through Question.
Today's topic is India's Women Unsung Heroes of the Freedom Struggle. Quite important. इस टॉपिक में जिन विमेंस की बात की गई थी उनका जो कंट्रीब्यूशन था फ्रीडम स्ट्रगल में इमेंस था। तो रिसेंटली जो India 75 women unsung heroes of freedom struggle, जो कि आज़ादी के महोत्सव का काफ़ी एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट था, उसको रिलीज किया गया है। साथ ही साथ इसके जो पार्टनरशिप है विद दी अमर चित्र कथा। सबसे पहले बात करते हैं रानी अबका। ये क्वीन थी उलाल की, कर्नाटका की, जिन्होंने बेसिकली डिफीट किया था माइटी पोर्चुगीज को in the sixteen century. If you are talking about the sixteen century तो यहाँ पे टाइम पीरियड जो आएगा 1501 से लेकर 1600 तक हम बात कर रहे हैं। नेक्स्ट is Velu Nachiyar. ये क्वीन थी शिवगंगा की और ये फर्स्ट इंडियन क्वीन थी जिन्होंने बेसिकली वॉर किया था, वेज किया था war against the East India Company. Next Jhalkari Bai, women soldiers थी basically who grew to become one of the key adviser to की रानी ऑफ झांसी और 1857 के रिवॉल्ट जो फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एंड अ प्रोमिनेंट फिगर थी in the first war of Indian independence, वही 1857 की हम बात करते हैं। नेक्स्ट इज दी मातंगिनी हजरा। ये ब्रेव फ्रीडम फाइटर थी from the Bengal basically who laid down her life while agitating against the British. तो सारी वीमेंस जितने भी हम इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं ये सब ने कंट्रीब्यूट किया था फ्रीडम स्ट्रगल में इमेंस। अब क्यों ये हम पढ़ रहे हैं, because यहाँ पे इनको इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है, और यहाँ पे सिंपली आज़ादी के महोत्सव में रिलीज किया गया था in partnership with the Amar Chitra Katha, और ये पिक्टोरियल बुक है। तो यहाँ पे चांसेस काफ़ी हो जाते हैं कि इन विमेंस के बारे में जो कॉम्पिटेटिव क्वेश्चंस हैं उनके में पूछ लिया जाए individually. Next is the Gulab Kaur. ये भी फ्रीडम फाइटर थी who abandoned her own hopes and dreams of life abroad to fight for and mobilize the Indian peoples against the British Raj. Next is Chakali Hama, revolutionary women who fought against the injustice of zamindars, because जो land revenue systems था काफ़ी ज़्यादा एक्सटॉर्टेड था और इस तरीके से अगर हम बात करें तो काफ़ी एक्सट्रीम डिसकंटेंट फेज हुआ था यहाँ पे ज़मींदार्स के अगेंस्ट में। तो जितने भी ज़मींदार इनजस्टिस करते थे during the Telangana rebellion specially in the mid nineteen forties, उन्होंने फॉट किया था। नेक्स्ट is the Padmaja Naidu, जो कि डॉक्टर थी सरोजनी नायडू की, a very important freedom fighter in her own right, who had later became the governor of the West Bengal और एक ह्यूमैनिटेरियन थी आफ्टर इंडिपेंडेंस, मीन्स वो जो एक्ट करती थी और जहाँ पे हेल्प करती थी लोगों की। विष्णु देवी शाह, जो कि विमेन थी, who inspired the large numbers of people in the Uttarakhand कि वो ज्वाइन करें फ्रीडम मूवमेंट को और ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेशन होगा तभी ये पॉसिबल हो पाएगा कि हमको इंडिपेंडेंस मिले। Next is Subhadra Kumari Chauhan, one of the greatest Hindi poets who was all a prominent figure in the freedom fighters. इसी तरीके से दुर्गावती देवी, जो कि एक ब्रेव वीमेन थी और जो प्रोवाइड किया उन्होंने safe passage to the Bhagat Singh जब उन्होंने किल किया था जॉन सॉन्डर्स को and must during a revolutionary days.
Next is the Sucheta Kripalani, prominent freedom fighter हैं, became the independence India's first women chief minister, जो कि यूपी गवर्नमेंट से रिलेट करती हैं। अकामा चेरियन इंस्पिरेशनल लीडर थे फ्रीडम मूवमेंट में, त्रवनकोर केरला से बिलोंग करती थी और इनको झांसी रानी ऑफ द त्रवनकोर भी कहा गया था बाई महात्मा गांधी। तो इस तरीके से जितनी भी यहाँ पे प्रोमिनेंट नेम्स है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन उनसे रिलेटेड है जो कि डायरेक्टली एक पोटेंशियल क्वेश्चंस की कैपेबिलिटीज को जनरेट कर देती है। Next is the Aruna Asaf Ali, inspirational freedom fighters थी, best remembered for his hosting the Indian national flag in Mumbai during the Quit India Movement 1942. Next is the Durgabai Deshmukh, जो कि एक टायरलेस वर्कर किया था उन्होंने इमेंसिपिकेशन और the upliftment of women specially in the Andhra Pradesh region, और ये इमीनियन फ्रीडम फाइटर थी और ये मेंबर भी थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की जिन्होंने ड्राफ्ट किया था कॉन्स्टिट्यूशन को। रानी गैदिनलू, ये नागा स्पिरिचुअल और पॉलिटिकल लीडर थी यहाँ पे, और एक इन्होंने लेड किया था एक armed uprising against the British rule. कहाँ से बिलोंग करती हैं? मणिपुर, नागालैंड एंड असम रीजन्स में। Next is the Usha Mehta, very important role, ये फ्रीडम फाइटर थी और वेरी यंग एज में बेसिकली इन्होंने एक अंडरग्राउंड रेडियो स्टेशन को स्टार्ट किया था जब जो ब्रिटिश गवर्नमेंट था उसने काफ़ी ज़्यादा सप्रेस करना स्टार्ट किया था नेशनलिस्ट एक्टिविटीज़, और यहाँ पे इन्होंने during the Quit India Movement 1942 काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। Parvati Giri Odisha's most prominent women freedom fighters थी और इनको Mother Teresa of Western Odisha भी कहा जाता है कि इन्होंने जो अपलिफ्टमेंट के लिए काम किया था specially for the peoples. Next is the Tarkeshwari Sinha, prominent freedom fighter हैं during Quit India Movement and she went on became an eminent politician in the early decades of the independent India. Next is the Snehlata Verma, ये भी फ्रीडम फाइटर हैं और काफ़ी इन्होंने वर्क किया था for the education and upliftment of the women, because during the, अगर हम देखें specially during the British rule time की जो वीमेंस की जो कंडीशंस थी काफ़ी ज़्यादा पथेटिक थी, ठीक है, स्टार्टिंग फ्रॉम the very की सती सिस्टम था, ठीक है, पर्दा सिस्टम था, और यहाँ पे जो एजुकेशन थी not up to the mark, जो पेट्रियार्कल सिस्टम्स था, पॉलीगेमी थी, so on and so forth, very सारी, और विडो जो बेसिकली उनका जो एक्सप्लॉयटेशन होता था, विडो रिमैरिजेस वाले जो रिफॉर्म्स थे सारे, तो काफ़ी ज़्यादा वीमेंस के रिलेटेड इशू थे। तो यहाँ पे जो वीमेंस की एजुकेशन हो गई, विडो रिमैरिजेस हो गई, तो उनके अपलिफ्टमेंट के लिए काफ़ी लोगों ने काम किया था। उसमें से एक स्नेहलता वर्मा भी थे जो कि मेवाड़ राजस्थान से बिलोंग करती हैं। Next is Tileshwari Barua, one of the India's youngest martyr, and she was shot at the age of just 12 by the British during the Quit India movement when she and some freedom fighters basically वो अनफर्ल करना चाहते थे एक ट्राई कलर और basically at a police station, तो यहाँ पे उनको शॉट डेड कर दिया गया था। So these are some of the important, very important यहाँ पे अगर हम देखें तो इन्फॉर्मेशन हमको मिलती है जो कि एक पिक्टोरियल बुक इशू करी गई है, ओके, और आज़ादी के महोत्सव में in partnership with the Amar Chitra Katha. So if you like this video, please do like, share and subscribe, and thank you very much for watching this. Have a good day and stay safe.